गुड मॉर्निंग क्लास, मेरा नाम है Prince Shaniya. क्लास टेंथ का फिजिक्स का चैप्टर वन, समतल पृष्ठों पर प्रकाश का परावर्तन, यानी कि reflection of light on plane surfaces. समतल पृष्ठ यानी कि एक शीशा पर प्रकाश का परावर्तन, प्रकाश का परावर्तन कैसे होता है, उसका चैप्टर वन पार्ट वन है। प्रकाश प्रकाश की परिभाषा है, प्रकाश ऊर्जा का वह रूप है जिसकी सहायता से हमें वस्तुएँ दिखाई देती हैं। जब प्रकाश किसी वस्तु पर आपतित इंसिडेंट होता है, आपतित यानी कि प्रकाश आता है किसी वस्तु पर, तो वह परावर्तित होकर उस वस्तु से टकराकर हमारी आँखों तक पहुँचता है, जिसके फलस्वरूप हमें वस्तुएँ दिखाई देती हैं। अगर हम किसी भी वस्तु को देख रहे हैं तो उस वस्तु पर कोई भी प्रकाश, जो प्रकाश की किरण है, चाहे वो प्राकृतिक हो या कृत्रिम हो, यानी कि सूर्य की किरण हो या फिर किसी बल्ब की, मोमबत्ती की किरण हो, उस वस्तु से टकराकर पहले प्रकाश उस वस्तु पर जाएगा, उसके बाद हमारी आँखों पर आएगा, तब हमें वो वस्तु दिखाई देती है। इस कारण से हमें वस्तु दिखाई देती है। प्रकाश का स्रोत, प्रकाश के स्रोत क्या है? प्रकाश हमें विभिन्न प्रकार के प्राकृतिक स्रोतों जैसे सूर्य, तारे आदि, सूर्य तारे प्राकृतिक स्रोत हैं आदि, एवं कृत्रिम स्रोत क्या है? मानव निर्मित कृत्रिम स्रोत यानी कि मानव निर्मित जो मानव ने बनाए हैं, जैसे मोमबत्ती, विद्युत बल्ब आदि से प्राप्त होता है। इनके आधार पर प्रकाश स्रोतों को निम्नलिखित दो वर्गों में बांटा गया है। प्रकाश के स्रोत जो हैं उनको दो भागों में बांटा गया है। आइए देखते हैं कौन से हैं दो भाग, दीप्त प्रकाश स्रोत और अदीप्त प्रकाश स्रोत। दीप्त इस प्रकाश स्रोत क्या है? लुमिनियस सोर्स, सोर्सेज क्या है? वे प्रकाश स्रोत जो स्वयं प्रकाश उत्पन्न करते हैं दीप्त प्रकाश स्रोत कहलाते हैं। उदाहरण सूर्य, तारे, विद्युत बल्ब आदि। सूर्य, तारे, विद्युत बल्ब ये अपने आप प्रकाश उत्पन्न करते हैं। अदीप्त प्रकाश स्रोत क्या है? वे प्रकाश स्रोत जो स्वयं प्रकाश उत्पन्न नहीं करते बल्कि दीप्त स्रोतों के प्रकाश को परावर्तित होकर, परावर्तित कर प्रकाश देते हैं, अदीप्त प्रकाश स्रोत कहलाते हैं। उदाहरण चंद्रमा, यह सूर्य के प्रकाश के परावर्तित होने पर ही चमकता है। चंद्रमा हमें, चंद्रमा का खुद के प्रकाश से हम नहीं देख सकते, यानी कि चंद्रमा का जो प्रकाश है वो हमारे आँखों तक नहीं पहुँच पाता। जो सूर्य का प्रकाश होता है वो सूर्य का प्रकाश चंद्रमा पर पड़ता है और चंद्रमा से टकराकर वो हमारी आँखों तक पहुँचता है। इस कारण से हम चंद्रमा को देख पाते हैं। कांच कांच भी एक अदीप्त प्रकाश स्रोत है, यानी कि हमें जब कांच हमें दिखाई क्यों देता है, जब उस पर प्रकाश टकराकर हमारी आँखों पर पहुँचता है। जो कांच हमें नहीं दिखाई देता है, कुछ कांच ऐसे होते हैं कि हमें नहीं दिखाते, दिखाई देते हैं, छूने से ही पता चलता है कि यहाँ पर कांच लग, लगा हुआ है। तो उसमें आप जो प्रकाश की किरण आती है वो सीधे आर पार हो जाती है उस प्रकाश में, कोई भी किरण हमारी आँखों तक नहीं पहुँचती, इसलिए वो अदीप्त प्रकाश स्रोत है। नेक्स्ट, प्रकाश के गुण क्या है? प्रकाश स्वयं अदृश्य होता है, स्वयं तो वो दिखाई नहीं देता, परंतु इसकी उपस्थिति में वस्तुएँ दिखाई देती हैं। क्या प्रकाश हम देख सकते हैं? मगर प्रकाश के होने से हम वस्तुओं को देख सकते हैं। साधारणतः प्रकाश सरल रेखा में गमन करता है। साधारणतः प्रकाश एक सीधी रेखा में आता है, ऐसा ही नहीं है कि, कि टेढ़ा मेढ़ा घूम के आता है, सीधा आता है प्रकाश। प्रकाश के संचरण हेतु किसी माध्यम की आवश्यकता नहीं होती। प्रकाश के संचरण हेतु किसी माध्यम की आवश्यकता नहीं होती। प्रकाश निर्वात में भी गमन कर सकता है। प्रकाश यानी कि निर्वात में भी, जहाँ पर हवा ना हो वहाँ पर भी गमन कर सकता है। प्रकाश विद्युत चुंबकीय तरंगों के रूप में गमन करता है। प्रकाश विद्युत चुंबकीय तरंगों के रूप में, जैसे विद्युत चुंबकीय तरंगें होती हैं, उसके रूप में गमन करता है। प्रकाश पारदर्शी माध्यमों जैसे कांच, वायु आदि में से गुजर सकता है, परंतु अपारदर्शी माध्यमों जैसे लकड़ी, लोहा आदि में से नहीं गुजर सकता। लकड़ी, लोहा में से प्रकाश आर पार नहीं हो सकता। विभिन्न माध्यमों में प्रकाश की चाल भिन्न भिन्न होती है। विभिन्न माध्यमों में प्रकाश की चाल अलग अलग होती है। निर्वात में प्रकाश की चाल क्या होती है? तीन गुना दस की पावर आठ मीटर प्रति सेकंड होती है। चमकदार पृष्ठों से प्रकाश परावर्तित हो जाता है। जो चमकदार यानी कि चिकनी पृष्ठ होती हैं, उनसे प्रकाश टकराकर परावर्तित हो जाता है, यानी कि मुड़ जाता है।
जब प्रकाश एक माध्यम से दूसरे माध्यम में प्रवेश करता है तो प्रकाश अपने पथ से विचलित हो जाता है। जब प्रकाश एक माध्यम से दूसरे माध्यम में जाता है तो प्रकाश अपना रास्ता बदल देता है, यानी कि जो सीधी रेखा में आ रहा था वो थोड़ा टेढ़ा हो जाता है, तिरछा हो जाता है। दृश्य प्रकाश की तरंगे, तरंग दैर्ध्य कितनी होती है? चार हज़ार एंगस्ट्रॉम से आठ हज़ार एंगस्ट्रॉम तक होती है दृश्य प्रकाश की तरंग दैर्ध्य। नेक्स्ट, प्रकाशिक माध्यम। प्रकाशिक माध्यम ऑप्टिकल मीडियम। प्रकाश जिन माध्यमों से होकर गुजरता है उन्हें प्रकाशिक माध्यम कहते हैं। प्रकाशिक माध्यमों को निम्नलिखित तीन वर्गों में विभाजित किया जाता है। तीन भागों में बांटा गया है प्रकाशिक माध्यम को। पहला प्रकाशिक पारदर्शक माध्यम, दूसरा पारभासक माध्यम, थर्ड है आपका अपारदर्शक माध्यम ऑप्टिकल मीडियम। जिन माध्यम पारदर्शक माध्यम क्या है? जिन माध्यमों में से प्रकाश का अधिकांश भाग गुजर सक जाता है उन्हें पारदर्शक माध्यम कहते हैं, जैसे वायु, कांच आदि। वायु, कांच, वायु और कांच में अधिकांश भाग पार हो जाता है, पारदर्शक माध्यम कहला जाता है। पारभासक माध्यम, पारभासक माध्यम किन्हें कहते हैं? जिन माध्यमों से प्रकाश का केवल आंशिक भाग ही गुजर पाता है, आंशिक भाग यानी कि कुछ भाग ही गुजर पाता है, उन्हें पारभासक माध्यम कहते हैं। उदाहरण क्या है? दूषित जल, घिसा हुआ कांच, तेल या कागज़ आदि। इनमें से कुछ प्रकाश की किरणें ही पार हो पाती हैं, पारभासक माध्यम कहलाता है। अपारभासक माध्यम क्या है? जिन माध्यमों से प्रकाश का कोई भी भाग नहीं गुजर पाता उन्हें अपारभासक माध्यम कहते हैं, जैसे लकड़ी, लोहा आदि। इनमें को प्रकाश पार नहीं हो सकता। नेक्स्ट पॉइंट, प्रकाश किरण। प्रकाश किरण क्या है? जब प्रकाश किसी पारदर्शी माध्यम में सरल रेखा में गमन करता है तब प्रकाश के पथ को प्रकाश किरण कहते हैं तथा प्रकाश किरणें किरणों के समूह को प्रकाश पुंज कहते हैं। प्रकाश पुंज निम्नलिखित तीन प्रकार के होते हैं। पहला आपका अभिसारी प्रकाश पुंज, दूसरा अपसारी प्रकाश पुंज, तीसरा समांतर प्रकाश पुंज। पहला क्या है? अभिसारी प्रकाश पुंज। जब प्रकाश की समस्त किरणें एक ही बिंदु पर मिलती हैं, एक ही बिंदु पर आकर मिले प्रकाश की सारी किरणें, तो उन प्रकाश किरणों के समूह को अभिसारी प्रकाश पुंज कहते हैं। आप देख सकते हैं तीन बिंद तीन रेखाएँ दी गई हैं, ये सारी एक ही बिंदु पर आकर मिल रही हैं। अभिसारी प्रकाश पुंज, इसका उदाहरण क्या है? सोलर कुकर। सोलर कुकर जो लगा होता है, धूप में रखा होता है, सारी किरणें वो एक ही पॉइंट पर आकर आ जाती हैं। या सोलर पैनल या कैमरा या फिर आपकी आँख का रेटिना, आँख की रेटिना पर सारी प्रकाश की किरणें एकत्र हो जाती हैं। नेक्स्ट आता है आपका अपसारी प्रकाश पुंज। अपसारी प्रकाश पुंज क्या है? जब प्रकाश की समस्त किरणें एक ही बिंदु से आती हुई प्रतीत होती है तो उन प्रकाश किरणों के समूह को अपसारी प्रकाश पुंज कहते हैं। आप देख सकते हैं एक ही बिंदु से होती हुई जा रही हैं। इसका उदाहरण क्या है? मोमबत्ती, कार की हेडलाइट और बल्ब, विद्युत बल्ब आदि आपके अपसारी प्रकाश पुंज के एग्जाम्पल हैं। नेक्स्ट पॉइंट, समांतर प्रकाश पुंज, पैरेलल प्रकाश पुंज क्या है? पैरेलल बीम ऑफ लाइट। जब प्रकाश समस्त किरणें एक दूसरे के समांतर होती हुई होती हैं तो उन प्रकाश किरणों के समूह को समांतर प्रकाश पुंज कहते हैं। जब एक दूसरे के समांतर जाती हैं, जितनी भी प्रकाश की किरण है सभी एक दूसरे के माध समांतर जाती हैं तो उसे समांतर प्रकाश पुंज कहते हैं। ये उदाहरण क्या है इसका प्र, समांतर प्रकाश पुंज का? आपने कहीं भी देखी होगी कि सर्च लाइट आपके जो होगी वो एक ही पैरेलल समांतर जाएँगी और जहाँ धरती पर पड़ेंगी या किसी वस्तु पर जाएँगी वे सीधी एक ही रेखा में जाती हैं सारी प्रकाश। या फिर किसी विंडो से किसी विंडो से घर के विंडो में जितनी भी किरणें हैं वे सीधी आपके कमरे में आती है। ऐसा नहीं है कि वे तिरछी आए या फिर आकर कमरे में फैल जाएँ या फिर एक पॉइंट बना लें, ऐसा नहीं होता। सीधी समांतर जैसे आपकी विंडो है उसी प्रकार विंडो में आपके पड़ती हैं, धरती पर या वस्तु पर पड़ती हैं। जो भी आपकी विंडो होगी, जिस प्रकार की विंडो होगी उसी प्रकार आपका प्रकाश चित्र बनेगा, छाया चित्र बनेगा प्रकाश का। Thank you class.